Ayurveda Home Care में आपका स्वागत है। हर इंसान की जिंदगी में हल्के फुल्के घाव, सर्जरी या स्किन का जलना तो लगा ही रहता है। कई बार घाव ठीक हो जाने के बाद भी उसके निशान या दाग रह जाते हैं, जिस वजह से उस क्षेत्र की त्वचा खराब लगने लगती है। लेकिन अब आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आज हम आपको कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे बताएंगे जिनके इस्तेमाल से घाव के निशान और दाग आसानी से मिट जाएंगे। नींबू का इस्तेमाल निशान को हल्का बनाने का एक प्राकृतिक और प्रभावी तरीका है। इसके अलावा नींबू डेड स्किन सेल्स को भी हटाता है और नई स्किन के विकास को बढ़ावा देता है। घाव के निशान को कम करने के लिए रुई को नींबू के रस में डुबो लें और निशान पर रगड़ें। एक सप्ताह तक रोज ऐसा करें, आपको अच्छा खासा फर्क नजर आने लगेगा। दो चम्मच कच्चा शहद और दो चम्मच बेकिंग सोडा को मिला लें। अब इस मिश्रण से घाव के निशान पर तीन मिनट तक मसाज करें। फिर घाव के निशान पर गर्म तौलिया रखें। जब तौलिया ठंडा लगने लगे तो उससे इस मिश्रण को अपनी त्वचा से साफ कर लें। एलोवेरा स्किन टिश्यू के रिपेयर और रीजनरेशन में मदद करता है। निशान वाले हिस्से पर एलोवेरा जेल या क्रीम लगाएं। दिन में कई बार इसे दोहराएं और कुछ दिनों तक करते रहें, जब तक कि आपको फर्क नजर न आने लगे। निशान को प्राकृतिक रूप से हटाने का एलोवेरा एक प्रभावी तरीका है। एक कप में प्याज का जूस निकालकर रुई की मदद से उसे घाव के निशान वाले क्षेत्र पर लगाएं। कुछ मिनटों तक जूस को ऐसे ही लगा हुआ रहने दें, फिर उसे अच्छी तरह से पानी से धो लें। एक दिन में आप इस प्रक्रिया को कई बार दोहरा सकते हैं। चेहरे पर चोट के निशान को कम करने या पूरी तरह से ठीक करने के लिए चंदन पाउडर एक बहुत अच्छा घरेलू नुस्खा है। चंदन पाउडर में गुलाब जल मिला लें और साथ में दो चम्मच दूध भी डाल दें। इसका एक गाढ़ा पेस्ट बना लीजिए और फिर निशान पर लगाएं। एक घंटे के लिए इसे सूखने के लिए छोड़ दें और फिर ठंडे पानी से धो लें। ऐसा करने से धीरे-धीरे निशान कम होने लगता है। खीरा स्किन को मुलायम बनाता है और इसे हाइड्रेट रखता है। ये निशान को हल्का करने के साथ-साथ निशान के आसपास की सूखी त्वचा को नमी प्रदान करता है। खीरे का आप पेस्ट बनाकर अपने निशान पर नियमित रूप से लगा सकते हैं। घाव के निशान को कम करने में ये काफी कारगर होता है। आंवले के पाउडर में पानी या जैतून का तेल मिलाकर पेस्ट बनाएं। घाव भरने के बाद इस पेस्ट को अच्छे से स्किन पर लगाकर मसाज करें। घाव भरने पर इसे तुरंत लगाया जाए तो ये घाव का निशान या दाग पड़ने से रोक सकता है। प्रभावित क्षेत्र पर नारियल का तेल लगाकर कुछ मिनट तक मसाज करें। मसाज के बाद तेल को त्वचा पर ऐसे ही लगा छोड़ दें। इस प्रक्रिया को पूरे दिन में दो से तीन बार दोहराएं। ये उपाय घाव के निशान को ठीक करता है और खराब हुई त्वचा सही करता है।
घाव के निशान तेजी से कम करने के लिए आप नारियल के तेल के स्थान पर कोको बटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। दोस्तों, ये थे कुछ छोटे घाव या जलने के बाद पड़ने वाले निशान को दूर करने के उपाय। अगर आपको हमारे नुस्खे पसंद आ रहे हैं तो देखते रहिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल। धन्यवाद।